ही गाईज लाइकम बाक तो मिस्टर व्यास और एक बार फिर से आप सभी का हमारी चनल पर बहुत-बहुत स्वागत है गाईज आज हम डिसकस करने वाल है कि कौन-कौन से ऐसे फ्री कीवर्ड रिशर्च के एक्स्टेंशन साया टूल से जो आप यूज कर सकते है कीवर्ड रिशर्च के लिए और जो जो बहुत सारे वीडियो पर कमेंट आ रहा है तो इसको लेगर करके मैंने इस पर वीडियो बन लेकिन हाँ अगला वीडियो जो आएगा गाइस वहाँ पे मैंने जैसे कि पिछले वीडियो में हमने Q&M session पर लाइव session पर डिसकस किया था वर इस KGR technique keyword golden ratio जो कि basically Doug Cunning is five niche website I think वहाँ के honor है वो उन्होंने ये technique evolve की है और क्या वो really effective है उससे कैसे keyword research करते हैं तो KGR में definitely future इसके बाद का वीडियो बनाऊंगा लेकिन इससे पहला आपको जानना जरूरी है उसके लिए कौन सा टोल यूज करें सब्सक्राइब की स्क्रीन पर है अगर आप मैंसे कोई भी ब्लॉगिंग सीखना चाहता है या सीख चुका है या किसी पर तरीके के ट्रेनिंग लेना चाहता तो आप basically bloggingos.com पर आईए और यहां पर enroll कीजिए यू विल गेट फ्री 9-day series on how to do blogging फ्री होगा more than 15-20,000 का content आपको मिलेगा so that is too good okay तो चलिए बात करते कौन-कौन से ऐसा है जो keyword research के tool free में आपको use कर सेथे इसके लिए आपको google पर जाना है जो सबसे पहला tool आपको use करना है वो है यहां पर आपको करना है keyword surfer basically हमारे पास पहले keyword everywhere हुआ करता था लेकिन अभी keyword everywhere credit points और paid network पे चला गया है तो इसके लिए हमें कुछ alternative निकालना है जो keyword everywhere की तरह ही काम करेंगे उसके दर जो मेरा एक पहला tool है keyword surfer आपको keyword surfer पर click करना है जैसे ही उसको आप click करते है गाईस तो automatically यहां पर उसका भी chrome extension आ जाता है यह से कि आप देख पा रहा है कि keyword surfer chrome.google.com उसको click करना है नॉर्मल जैसे हम keyword everywhere कैसे use करते हैं similar way इस tool को यहां से add to chrome extension में add कर देना है और जैसे आप add करते है एक बार मैं दूसरा window भी खोल लेता हो ताकि हम देखते जाएंगे कि इसका advantage का है तो यह वहला टूल है इसको simply आपको add कर देना अल्रेडी मैंने add कर रहा है इसलिए इस तरीके का आइकन आपको दिखेगा अगर यह देख रहा है मतलब वह तूल अल्रेडी इंस्टॉल है यह तूल क्या करता है किस तरीके से करता आप देख सकते है यहां पर यह भी search volume जब भी जाते है अगर यह extension already added है इस तो उसके इंदर जैसे आप click करते हैं click करने के बाद में आपको वहां पर दो options आते हैं आपको global search volume चाहिए show domain data in search search engine ranking pages और show global search value कि आपको पूरी दुनिया का उस keyword का search चाहिए तो आप इसको जैसे ही on रखेंगे तो automatically यह नहीं है इसको आपको ignore करना यह दूसरा keyword extension है तो मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कौन सा keyword extension आपको यूज करना है लेकिन यह जो data आपको दिख रहा है यहां पर तो यह जो data आ रहा है वो keyword surfer की वज़द से आ रहा है और यह जो टूल के हिसाब से बता रहा है कि United States है जैसे आप एक country चूज कर सकते है आप जो भी आप country चूज करना चाहिए तो मैंने अभी US चूज कर रहा है तो इसमें देख सकते हैं आप इंडिया भी है या नहीं है इंटिंग international countries ही है तो उसके अंदर आपको 18100 जो है search volume वह आ रहा है यूस से और all about worldwide search volume आ रहा है यह तो य यहीं से आपको idea मिलेकर साथ ही साथ आपको बहुत सारे keyword के idea जहां parallel मिलने चालो हो जाएंगे जैसा कि हमें keyword everywhere में मिलता था यह plugin आप definitely use कीजिए search volume और सारा data आपको मिलेगा इस keyword की इस plugin के help से बात करते है next plugin कौन सा है गाईज तो जो next plugin है जो आपको use करना है keyword lookup जहां keyword lookup भी chrome का extension है जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है यह data जो यहाँ पे निकल के आ रहा है यह नीचे वाला वह keyword lookup से आ रहा है और जो कि यहाँ पर already installed आप देख सकते keyword lookup तो चलते हैं यहाँ पर और एक बार keyword lookup को दिखा देता हूं में कैसा दिखता है ताकि आप इसको क्योंकि यह दो chrome extensions है जो आपके chrome के अंदर चलेंगे ओके तो keyword lookup जैसे इसको मैं click करता हूं तो automatically आपको वही उसका chrome extension आएगा जैसे हम इसको एड़ किया इसको कोई भी email कोई registration की कोई जरूत नहीं है जो कि हम वहां पर करते थे क्योंसे keyword everywhere के अंदर registration करते थे और API की चनरेट होता था this is free to use just extension download करो I mean आपके chrome के साथ में add करो और यह keyword research tool आपका काम करेगा तो simply आपको यहां से add करना है और जैसे add करते हो तो guys यह क्या करता है search volume में नीचे की तरब दिखाता है वो यहां पर दिखाता है पर यह कोई भी additional keyword suggestion नहीं दिखाता है यह particular keyword का ही suggestion आपको यह bottom में दिख रहा है वो accurate है आप उस पर believe कर सकते हैं लेकिन बहुत सी बार आपको ऐसा दिखेगा माल लीजे कि मैं SEO company पर click करता हूं अभी देखते हैं कि दोनों का search volume common है या नहीं है हर एक tool अपने अपने techniques use करता है और techniques use करने के बाद ने वो search volume निकाल के लिए क्या आता है तो यह second हो गया चलिए अभी इस keyword का देखते हैं यहां पर 14,800 का search volume United States से बता रहा है और अभी हम जाके देखेंगे कि keyword surfer इसका data किता दिखा रहा है जैसे वह data populate होगा हम एक बार compare करेंगे अगर फिर से accurate आ रहा है यह मतलब दोनों एक तरीके से सही data दिखा रहा है यह judge करने का एक तरीका है तो यह दूसरा हो गया लेकिन guys एक तीसरा जो tool है जो आपको use करना है वो है keyword cake लेकिन keyword cake जो है उसके अंदर आपको कोई भी I think chrome extension नहीं है आपको उसकी side पर जाना पड़ेगा और वहां से keyword research करना पड़ेगा ओके तो keyword cake यह वला है और interesting चीज़ यह है कि keyword cake यह keyword everywhere जो उसका जो honor है I think उनहीं का tool है यह तो एक तरीके से fairly same tool है लेकिन यह कोई chrome extension नहीं है आपको इस तरीके विंडो आएगी और यहाँ पर face up and type करता है what is SEO जो कि हमने देखा था वहां पर यहां पर type करेंगे what is SEO और search करते हैं देख सकते हैं यहीं वीडियो आइधिंग आपने keyword everywhere में भी देखा होगा या फिर आपको जो email आता था keyword everywhere से उसमें same honor और same ही video है तो आप देख सकते हैं यहां पर इस तरीके से इन्होंने search किया है इसके बाद जब भी आप search करते हैं तो यहां पर आपको search engines आप कहां पर ढूंडना चाहते हैं और मैं यहां से आप country भी चूज़ कर सकता हूं United States के अंदर मुझे देखना है Google की API यूज़ करो मदलब Google से data fetch करके लाएगा कौन-कौन से results तो ultimately हमें क्या चाहिए product की type की info चाहिए questions चाहिए किस type का चाहिए तो कुछ भी आने दो ठीक है यहां Google से चाहिए, Bing से चाहिए, Yahoo से चाहिए, जितने भी YouTube से keyword research करना हो सब आप free of Cosmos search कर सकते हैं तो यहां पर आपको यह keyword cake का जो tool है वो आप use कर सकते हैं जबते कि data load होता है हम बाद में comparison करेंगें इसके बाद जो सबसे interesting tool है guys वो है Ubersuggest आप में से बहुत सारा लोग जान बहुत सारे other tools है जिसका आप use कर सकते हो और इसके लिए मैंने पूरी guide लिखी थी कि अगर आपको free में keyword research करना है how to do keyword research using free SEO tool MRVS idea पर तो guys आप इस post को पूरा detail में पढ़िएगा इसमें एक-एक step by step कैसे कौन सा plugin free में use करना है और कैसे Google से keyword research करते हुए आपको बहुत सारा अ आप एक अच्छा खासा keyword और साथे साथ अगर आप सेमर्स जैसे tool को free में use करना चाहता है तो कैसा होत की help से आप कर सकते हैं वह भी मैंने इस post के अंदर बताया था तो एक तरीके से guys आप यह सारे tool आपको use करना है और अभी आप जानते over suggest के बारे में तो एक तरीके से यहा दूसरा जो उससे भी मिला था तो यह सब टूल एक जीसा data दिखा रहे हैं मतलब सही यह data आप इस पर भरोसा कर सकते हैं और last में जाके आपको uber suggest पर देख लेना और सबका एक average आपको एक idea मिल जाएगा इसमें मेरे साब से uber suggest और keyword surfer का use करता हूँ आप यह tool यूज कर सकता है रहा होग कि आपको इस वीडियो के अंदर कुछ interesting जानने को मिली होगी अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो comment करके बताईए और आप इसको free mind student को use कर सकते हैं अगले वीडियो में बने रहेगा KGR के बारे में discuss करेंगे आज के लिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर तब तक के लिए जय हैं जय भारत